सब्सक्राइब कीजिए मेरे channel tips to top by Shalini को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप मेरे वीडियो सबसे पहले देख सकें, और ये बिल्कुल फ्री है।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shalini and welcome to my channel tips to top by Shalini. आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि कैसे आप घर पे aloe vera wax बना सकते हैं, क्योंकि aloe vera wax हमारे स्किन के लिए काफी अच्छा होता है। वो हमारे हेयर ग्रोथ को कम करने के साथ साथ हमारी स्किन को हाइड्रेट भी करता है। तो बिना लेट किए चलिए aloe vera wax बनाना स्टार्ट करते हैं।
aloe vera wax बनाने के लिए सबसे पहले हमें जेलेटिन चाहिए। ये किसी भी ग्रॉसरी शॉप पे काफ़ी सस्ते दामों में अवेलेबल होती है। सेकंड जो है वो है एलोवेरा जेल। आप कोई भी एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं। और जो थर्ड इंग्रेडिएंट है वो है रॉ मिल्क। यहाँ पे हमें टू से थ्री स्पून रॉ मिल्क चाहिए। अब एक स्टील के बोल में हम वन स्पून जेलेटिन लेंगे, one spoon raw milk add करेंगे और इसके बाद हम इसमें two spoon aloe vera gel add करेंगे। इसके बाद हम इस मिक्सचर को डबल बॉयल प्रोसेसिंग से गर्म करेंगे। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, सबसे पहले आप बड़े बर्तन में गर्म पानी ले लें, उसके बाद छोटे बर्तन में इस मिक्सचर को रख के आप उसके अंदर उसको गर्म करें, जैसा कि मैं इस वीडियो में कर रही हूँ। मिक्सचर के गर्म हो जाने के बाद उसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की होगी। मैं आपको दोबारा दिखा देती हूँ। उस मिक्सचर की कंसिस्टेंसी आपको ऐसे रखनी है। उसके बाद अपने हाथों को क्लीन करके, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे हाथों पे छोटे छोटे हेयर हैं, मैं यहाँ पे एक ब्रश की हेल्प से इस मिक्सचर को अप्लाई करूँगी। मैं इस मिक्सचर का एक कोट अपने हैंड पे लगाऊंगी। आप एक कोट ही लगाएं, डबल कोट ना लगाएं। इस मिक्सचर का एक कोट लगाने के बाद आप इसे दस से पंद्रह मिनट तक अच्छी तरीके से ड्राई होने दीजिए। ड्राई होने के बाद ये मिक्सचर आपके हैंड पे कुछ इस तरीके का दिखेगा। आप एक बार इसे टच करके ज़रूर देख लें कि ये ड्राई हुआ है या नहीं। इसके बाद आपको धीरे धीरे इसे अपने हैंड से रिमूव करना है, जैसे कि मैं इस वीडियो में कर रही हूँ। इस मिक्सचर के ड्राई हो जाने के बाद ये रिमूव करने में काफ़ी इजी रहता है। अब मैं इस पूरे पील ऑफ को एक बार में रिमूव कर लूँगी। अब आप देख सकते हैं कि मेरे हैंड के इतने पार्ट के हेयर्स रिमूव हो गए हैं। ये हेयर के साथ साथ आपके हैंड्स के डर्ट को भी रिमूव करता है।
I hope friends आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बगल के बेल आइकन को प्रेस करके, और आप कर सकते हैं इस वीडियो को शेयर, लाइक एंड कमेंट। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।